नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। नौ गांठ लगाकर पहन लो काला धागा, जो चाहोगे वो मिलेगा, हर मनोकामना पूरी होगी। अगर नौकरी व्यवसाय चले ही नहीं, आपको लगे कि आपकी किस्मत को किसी ने बांध दिया है, आपको लगे कि आप जहां भी जो भी काम में हाथ डालते हैं वो काम पूरा नहीं होता बल्कि और बिगड़ जाता है। लोग आपको पनौती कहते हैं, घबराहट सी होती है, बेचैनी सी होती है मन में। लेकिन ये काला धागा के छोटे छोटे टोटके आपके जीवन की मुश्किलों से बाहर निकालेगा। आज हम आपको काला धागा के चार पांच टोटके बताएंगे। आप अपनी सुविधा के अनुसार, अपने जीवन की परेशानियों के अनुसार ही प्रयोग कीजिएगा। तो चलिए जानते हैं काला धागा शनिदेव से संबंध रखता है। काला धागा हाथों में, पैरों में बांधने की प्रथा अभी से नहीं बल्कि बहुत पुराने समय से है। बहुत से लोग हाथ में बांधते हैं, पैर में बांधते हैं, गले में बांधते हैं, बाँह में बांधते हैं, यहाँ तक कि पैर के अंगूठे में भी बांधते हैं काला धागा। आखिर क्यों बांधा जाता है? नज़र दोष से बचने के लिए। लेकिन हम इसके बारे में विस्तार से बात करें तो काला धागा नौ गांठ लगाने से बहुत सारी चीज़ें आपके हाथ में आ जाती है, कंट्रोल हो जाती है। कैसे, आइए जानते हैं विस्तार से। देखिए, वास्तव में जो काला धागा है ये रंग ही कुछ ऐसा है कि वो नकारात्मक ऊर्जा को सोख लेता है। और वैज्ञानिक कारण भी यही है कि हमारा शरीर पंच तत्वों से बना हुआ है, मिलकर बना है, और ये पांच तत्व पृथ्वी, वायु, अग्नि, जल और आकाश, अब इनसे मिलने वाली ऊर्जा हमारे शरीर का संचालन करती है। इनसे मिलने वाली ऊर्जा से ही हम सभी सुविधाओं को प्राप्त करते हैं। जब किसी इंसान की बुरी नज़र हमें लग जाती है तो इन पांच तत्वों में से मिलने वाली जो सकारात्मक ऊर्जा है वो हम तक नहीं पहुंच पाती, इसलिए काला धागा बांधा जाता है। आप काला धागा के बहुत सारे यानी कि लोग जैसे कि आप अपने पसंद के अनुसार बांध सकते हैं, पैरों में, अंगूठे पे, बाजू बंद, गले पे, अपने सुविधा के अनुसार बांधें, कहीं पर भी आप बांध सकते हैं। अधिकतर लोग पैरों में बांधते हैं या फिर कलाइयों पर बांधते हैं काला धागा। भगवान के लॉकेट को यानी कि बांधकर अपने गले में धारण करते हैं तो ज़्यादा शुभ माना जाता है। लेकिन बुरी नज़र से बचने के लिए काले रंग की चीज़ों का इस्तेमाल भी किया जाता है, जैसे कि काले टीटी टीके का, काले धागे का। तो काला धागा पहनने की परंपरा भले ही प्राचीन समय से है, लेकिन इसकी जो चमत्कारिक फ़ायदे अभी भी लोगों को महसूस होते हैं।
अब जैसे कि आपके पैर में बार बार चोट लग जाए या फिर आप बार बार कहीं गिर जाते हैं, एक्सीडेंट हो जाता है, तो काला धागा पैर के अंगूठे में आपको बांधना चाहिए। इससे कमर की परेशानी या जॉइंट पेन की समस्या दूर होती है। काले धागे के बारे में बहुत से विस्तार से आज हम आपके साथ जानकारी साझा करेंगे। यदि जीवन में धन की मुश्किलें ज़्यादा परेशान करे तो लाल किताब के अनुसार हम देखें तो आपको शनिवार के दिन काला धागा आप अपने, यानी कि अगर पुरुष हैं तो आप दाहिने कलाई पर या फिर पैर में बांध लें, और अगर आप लड़की हैं या महिलाएं हैं तो आप बाएं कलाई पर पैर में बांध लें। खासकर जो विवाहित महिलाएं हैं वो कलाई में न बांधकर पैरों में बांध लें तो ज़्यादा अच्छा है। इस धागे को वैसे तो पैर में बांधना ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आपको हड्डियों की समस्या है, जॉइंट पेन की समस्या है, तब आप काला धागा पैर के अंगूठे में बांध सकते हैं। अब कई बार क्या होता है कि बार बार चोट चपेट लगती है, तब ऐसी स्थिति में पैर के अंगूठे में काला धागा बांधना अच्छा होता है। और जब भी आपको काला धागा बदलना हो तो आप शनिवार के दिन या फिर मंगलवार के दिन बदल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगर बार बार स्वास्थ्य आपका खराब रहता है तब ऐसे स्थिति में एक काला धागा ज़रूर आप पहन लें, क्योंकि जिन लोगों के पेट की समस्या है उनको पैर में के अंगूठे में काला धागा पहनना चाहिए। इससे रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, चोट चपेट दुर्घटनाओं से सुरक्षा मिलती है। कई बार क्या होता है कि आंतरिक शक्तियां कमज़ोर होने की वजह से नज़र दोष लगते हैं। ऐसे लोगों को भी अपने शरीर में काला धागा ज़रूर पहनना चाहिए। और घर में बुरी नज़र से बचाने के लिए घर के मुख्य दरवाजे पर भी आप ज़रूर काला धागा ज़रूर आप यानी कि हनुमान जी के चरणों का सिंदूर लेकर आप इस काले धागे में लगाएं और नौ गांठ लगाकर आप अपने यानी कि दरवाजे के मुख्य दरवाजे पर बांध दें। आपको यानी कि लेकर जाना है हनुमान मंदिर पर और हनुमान जी के चरणों का सिंदूर इस काले धागे पे लगा के और आप अपने मुख्य दरवाजे पर नौ गांठ लगाकर बांध दें काला धागा, तो नज़र से बचाने के लिए ये बेहतर उपाय है। इससे आपके जीवन की तमाम परेशानियों से मुक्ति मिलेगी और समाप्ति मिलेगी। आपको क्या करना है कि शनिवार के दिन आप जाएं किसी भी शनि मंदिर पे और शनिदेव के चरणों के पास काला धागा रख दें और सरसों का तेल थोड़ा सा लगा लें और फिर आप इसको लेकर आएँ और अपने धन के स्थान पर आप यानी इसे बांध दें काले धागे को। जो चाहोगे वो मिलेगा। जीवन की समस्त सुख समृद्धि आपको प्राप्त होगी। हर प्रकार के यानी कि धन संबंधित समस्याएं दूर हो जाएगी और आपके जीवन में धन आने के नए स्रोत नजर आएंगे। माता लक्ष्मी की भी कृपा बरसेगी। माँ लक्ष्मी कृपा से दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्ति होगी। साथ ही धन संपत्ति का अधिक से अधिक लाभ देखने को मिलेगा। व्यापारी वर्ग के लिए भी विशेष लाभ होगा। तो नवगांठ लगाकर आप अपने धन के स्थान पर बांधें या फिर आप चाहें तो आपको अगर किसी प्रकार की कोई परेशानी है या फिर शत्रुओं से भी मुक्ति चाहिए, शत्रुओं से परेशानी चाहिए, तो आप यानी कि नौ गांठ ले जाकर आप शनिवार या फिर मंगलवार के दिन आप हनुमान जी के यानी कि जो मुख्य दरवाज़ा गेट होता है मंदिर का, वहाँ पर ले जाकर आप अपनी मनोकामना बोलते हुए बोल दें तो शत्रुओं से भी मुक्ति मिल जाएगी, हर प्रकार की समस्याओं से मुक्ति मिलेगी।
नौ गांठ यानी कि आपको लगाकर आप यानी कि काले धागे को अगर आप अपने गले में धारण करते हैं तो इससे भी आपको कभी किसी की नज़र दोष या किसी की बुरी शक्तियाँ आपके ऊपर हावी नहीं होंगी। आप हमेशा सुरक्षित रहेंगे। काला धागा ऐसा है ही है जो आपको हर तरह से सुरक्षित रखेगा। लेकिन काले धागे को आप ले आकर अपने मुख्य दरवाजे पर नौगाठ लगाकर बांधें तो घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहती है। घर में कभी भी निगेटिविटी प्रवेश नहीं करती, जो चाहोगे वो मिलेगा। और जब आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा रहेंगी तो हर प्रकार की सुख सुविधा और हर इच्छाएं पूरी होती नजर आएगी। जो चाहोगे वो मिलेगा। तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर लिखेगा जय शनिदेव। साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसे शेयर कर दीजिएगा। जय शनिदेव।